ये बना था तब भी इसके संस्थापकों में नीतीश कुमार और जॉर्ज साहब थे। लंबे समय से हम इस गठबंधन में हैं, तब भी हमारी कोई शर्त नहीं थी, अब भी हमारी कोई शर्त नहीं है। हमने प्रधानमंत्री की एनडीए की उम्मीदवारी जो है उनकी प्रधानमंत्री की, उसको अनकंडीशनल सपोर्ट किया है।
आप कह रहे हैं कोई शर्त नहीं है, अनकंडीशनल सपोर्ट है, पर ये जो चर्चा हो रही है त्यागी जी के स्पीकर का बर्थ चाह रहे हैं, रेल रेल मंत्री चाह रहे हैं, कुछ इस पे अभी तक पुष्टि नहीं है क्या?
देखिए, प्रधानमंत्री और हमारे नेता नीतीश कुमार के बीच में निरंतर संपर्क है, समन्वय है और जो भी एक तो विभाग क्या तय होगा ये प्रधानमंत्री का प्रेरोगेटिव है। इन संसदीय परंपराओं का हम सम्मान भी करते हैं और जो फॉर्मूले तय हो रहे हैं उससे जनता दल यू प्रसन्न है, उत्साहित है कि बिहार की जनता को प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा और जनता दल यू जिन वर्गों की रहनुमाई करती है उन वर्गों को भी अनुपातिक प्रतिनिधित्व मिलेगा।
त्यागी जी, आप कह रहे हैं प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। आपको भी याद होगा सर, 2014 में जब आप एनडीए के साथ थे उस वक्त नीतीश जी ने यही बोला था कि एक फॉर्मूला तय कर लेते हैं, जितने एमपी हम भेजेंगे उसके हिसाब से आप तय कर लीजिए कि क्या कैबिनेट बर्थ मिलेगा। उस वक्त वो रिजेक्ट हो गया था त्यागी जी, इस वक्त क्यों आपको लग रहा है कि आपको अकोमोडेट किया जाएगा?
नहीं, उस वक्त जो है बिहार एनडीए में सत्रह सांसद उनके थे, सोलह हमारे थे, उनके पांच एमपी थे और उस समय जो हमें संख्या बताई जा रही थी वो अपर्याप्त थी और हम अपने वर्गों के साथ न्याय कर पाएंगे ऐसा हमें नहीं लगता था, लिहाजा उस समय हमने उसको स्वीकार नहीं किया। लेकिन अब जो चर्चा चल रही है उससे हम उत्साहित भी हैं और सकारात्मक भी।
बहुत ऐसे मुद्दे हैं त्यागी जी जिस पर जेडीयू और बीजेपी एक साथ नहीं बैठती है। उनमें से दो का आप ही ने खुद ही जिक्र कर दिया है पिछले 48 घंटों में, एक अग्निवीर, दूसरा यूसीसी। अग्निवीर की आप मांग कर रहे हैं कि उसको रिकंसिडर किया जाए। बिहार एक क्षेत्र है, एक स्टेट है जहां से जम के भर्ती होती है जो फौज में। यूसीसी के बारे में नीतीश जी ने एक खत लिखा था प्रधानमंत्री जी को कि इसको देखना चाहिए, रिकंसिडर करना चाहिए।
एक तो प्रीति जी, मैं प्रधानमंत्री का जो आज का वक्तव्य है सेंट्रल हॉल में एनडीए के सांसदों को संबोधित करते हुए, उससे बहुत प्रसन्न भी हूं और उत्साहित भी हूं। उन्होंने एक तो एनडीए की जो यूटिलिटी है और जो उसकी नेसेसिटी है उस पर काफी विस्तार से उन्होंने विचार किया है और उन्होंने कहा एनडीए में ही एक मत एक मत होना चाहिए, इतना जरूरी नहीं है। मैं चाहता हूं कि संसद में भी सवालों पर एक मत हो, जिससे जाहिर होता है कि जो वर्तमान सरकार का मुखिया है वो सबको साथ लेकर के चलने का हिमायती है। नंबर एक। नंबर दो, अग्निवीर को लेकर के चुनाव के दौरान गृह मंत्री अमित शाह जी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के वक्तव्य हैं जो मैं पढ़ता हूं कि अगर इसके अंदर कोई कमियां खामियां कुछ वर्गों को या संगठनों को दिखती हैं तो हम उन कमियों खामियों पर चर्चा करने और उनको सुधारने के लिए तैयार हैं। तो उनके जब इतने उत्साहवर्धक बयान हैं तो इसको स्क्रैप करने के लिए जनता दिल्ली ने कभी नहीं कहा। जो सवाल लगते हैं संगठनों को कि ऑब्जेक्शनेबल हैं, उस पर रक्षा मंत्री वार्ता करने के लिए तैयार हैं और उनके वक्तव्य का हम स्वागत करते हैं। जहां तक यूनिफॉर्म सिविल कोड का है प्रीति जी, ये सवाल अटल बिहारी वाजपेयी के समय भी उठना बंद हो गया था, लेकिन अकेले सरकार बीजेपी की बनी तो उनकी तरफ से ये सवाल आया है। ये 1900, अगर मैं मेरी स्मरण शक्ति ठीक है तो 2016 में विधि आयोग के जो अध्यक्ष थे डॉक्टर चौहान, वीएस चौहान, उनको लॉ कमीशन के चेयरमैन को हमारे अध्यक्ष की चिट्ठी है नीतीश कुमार जी की कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड का समर्थन करते हैं, लेकिन ये एक नाजुक मसला है। देश विभिन्न भाषाओं का, विभिन्न संस्कृतियों का, विभिन्न धर्मों का देश है। हिंदुओं के अंदर भी कई तरह की प्रचलित परंपराएं हैं। लिहाजा इस सवाल पर सभी स्टेक होल्डर्स का, मुख्यमंत्रियों का, पॉलिटिकल पार्टीज का, डिफरेंट सेक्ट का समन्वय अगर हो तो हमें बहुत प्रसन्नता होगी। आज के प्रधानमंत्री के वक्तव्य के बाद सर्वानुमति बनाई जाए, इस आश्वासन के बाद हम आश्वस्त हैं कि ये यूनिफॉर्म सिविल कोड में कोई दिक्कत किसी तरह की नहीं आएगी।
एक और मुद्दे की बात करते हैं त्यागी जी, अगर आपको पता होगा, आपको तो पता ही है क्योंकि आप उस कमेटी में जेडीयू रिप्रेजेंट करते थे, पूर्व राष्ट्रपति के अंदर नीचे जो कोविंद साहब हैं, एक कमेटी गठित हुई थी on one nation one election, उसमें जेडीयू का मत आपने रखा था, तो अब उसमें जेडीयू का मत है क्या?
इस पर भी नीतीश कुमार जी भी और जो अब भूतपूर्व राष्ट्रपति की अध्यक्षता में जो कमेटी बनी थी उस पर मैं अपने पार्टी की तरफ से विचार व्यक्त कर चुका हूं। पार्टी के अध्यक्ष का संदेश भी मैं कम्युनिकेट कर चुका हूं कि हम एक नेशन और एक इलेक्शन के, वन नेशन वन इलेक्शन के पक्षधर हैं। हमें इस पे पार्टी को कोई आपत्ति नहीं है।
तो आप उसके पक्ष में हैं।
जिसके पक्ष में त्यागी जी आज तक नीतीश कुमार नहीं दिखे वो है कम्युनल पॉलिटिक्स। हमेशा एक सेक्युलर नेता रहे हैं, आपका खुद का वोट एक बहुत हद तक मुसलमान भी आता है आपके पास। तो आजकल, चलिए आज की बात कर लेती हूँ, कल की बात कर लेती हूँ। हिमंता बिस्वा शर्मा का जो बयान आया है उस पर जो पूरा कैंपेन रहा, एक मान लीजिए हाईली पोलराइज्ड कैंपेन रहा है, बहुत सारे कम्युनल स्टेटमेंट्स भी यूज हुए हैं, इसमें कैसे फिट होंगे नीतीश कुमार और जेडीयू?
देखिए, हेमंत शर्मा जी जो वक्तव्य देते हैं वो एनडीए के वक्तव्य नहीं है। हम प्रधानमंत्री की भाषा पर, उनके वक्तव्य पर ही विश्वास करते हैं, क्योंकि एनडीए के वो नेता हैं। बीजेपी के नेता होने के नाते कोई भी नेता अपने पार्टी के समर्थन में वक्तव्य देने के लिए स्वतंत्र है। वन टू, चंद्रबाबू नायडू और जेडीयू के नेता अपने अपनी धर्मनिरपेक्षता को परिभाषित करने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन जब एनडीए की बात आएगी तो वो समावेशी होगी, सबके लिए होगी, एक राय से होगी, आम सहमति से होगी।
आपने अपना पक्ष रखा KC Tyagi जी, अब जो चर्चा हो रही है उस पर भी थोड़ा बता दीजिए। कहा जा रहा है कि जो इंडिया अलायंस है बार बार आपसे कम्युनिकेशन में आ, कर रहा है, कह रहे हैं कि नीतीश कुमार जी प्रधानमंत्री बन जाएं, उनको इंडिया का सपोर्ट रहेगा। ये सच है कि नहीं है? वो एक फोटो भी वायरल हुआ, तेजस्वी जी पीछे बैठे थे आ, उसी फ्लाइट में जिसमें दोनों दिल्ली आ रहे थे, नीतीश कुमार जी और तेजस्वी जी। फ्लाइट लैंड करती है, दोनों इकट्ठे पाए जाते हैं, इकट्ठे बैठे हुए। तो फिर क्या है इसमें? ये सिर्फ रूमर बोल दे या कुछ सच्चाई है?
प्रीति जी, ये सच है कि जिन लोगों ने नीतीश कुमार जी को एनडीए का संयोजक स्वीकार नहीं किया, आज वो प्रधानमंत्री पद के लिए उनको प्रलोभन भी दे रहे हैं, आश्वासन भी दे रहे हैं और उत्साह भी बढ़ा रहे हैं कि आप आइए, हम प्रधानमंत्री बनाएंगे। नीतीश कुमार जी का अगर वो सम्मान रखते तो आज वो एनडीए के बजाय यूपीए में होते। उनकी हठधर्मिता, अव्यवहारिकता की वजह से ही हमने उस गठबंधन को छोड़ा और इतिहास गवाह है, हमारे आने के बाद हमारे गठबंधन की फिजा बनी और इंडी गठबंधन की हवा खराब हुई। उनके साथ काम करना असंभव है। उन्होंने जिस तरह का इंडी गठबंधन के निर्माता के साथ व्यवहार किया वह अशोभनीय था। वहां पर एक गैंग तरीके से पॉलिटिक्स होती है जिसका वास्तविकता से कोई वास्ता नहीं है। नीतीश कुमार जी जेडीयू एनडीए में है, कंफर्टेबल है और यहाँ से अलग होने का कोई प्रश्न पैदा नहीं होता।
चलिए, बहुत शुक्रिया त्यागी जी, एक बार फिर से बधाई हो, मेनी मेनी कंग्रेचुलेशंस। सरकार में है, देखते हैं क्या बर्थ मिलता है क्या नहीं मिलता, उसके बाद फिर चर्चा करेंगे। आ, बहुत शुक्रिया कि आप हमसे जुड़े।